ब्यूटी पार्लर वाली गरीब सास बहू। घर के बाहर दूल्हा घोड़ी पर चढ़ा हुआ है और बाराती नाच रहे हैं। श्वेता जब अपनी बहन को लेने जाती है तो वो बिल्कुल तैयार नहीं होती है और निशा कहती है,
हे भगवान, अब मैं क्या करूं? मुझे तो मेकअप करना आता ही नहीं, मेरी मेकअप वाली भी नहीं आई, अब मैं कैसे तैयार हूँ? बाहर मेरे भैया की बारात रुकी हुई है, वो भी मेरी वजह से। ओहो, तो चिंता मत कर, मैं तेरे लिए मेकअप वाली लेकर आती हूँ।
लहंगा पहने हुए श्वेता चुपके से बारात की दूसरी तरफ जाती है जहां सारे ब्यूटी पार्लर बंद थे। तभी श्वेता राधिका से टकरा जाती है और उसे अपनी परेशानी बताती है। तो राधिका ये बात सुनकर तुरंत उसकी बहन का मेकअप करने के लिए उसके पास पहुंच जाती है और उसका मेकअप कर देती है, जिसके बाद वो खुद को मिरर में देखकर कहती है,
ओह my God, ये मैं हूँ। मुझे तो अपनी आंखों पर विश्वास नहीं हो रहा कि तुमने मुझे इतना अच्छा सजाया है। वाह दीदी, आप तो बहुत अच्छी लग रही हो। मुझे लगा नहीं था कि ये गरीब सी दिखने वाली आपको इतना सुंदर सजाएगी। क्या तुमने मेकअप का कोई कोर्स किया है? हाँ, ऐसा ही कह सकती हो। मुझे मेकअप करना बहुत अच्छे तरीके से आता है, लेकिन अब मैं ये काम नहीं करती। पर क्यों नहीं करती हो? तुमने जिस तरीके से मुझे रेडी किया है, उतनी तो मेरे पास फीस भी नहीं तुम्हें देने के लिए। It's okay, मुझे इसका चार्ज नहीं चाहिए। आपके भाई की शादी है, आप जल्दी जाइए। Bye. Thank you so much मुझे इतना अच्छा तैयार करने के लिए।
इसी के बाद दोनों बहनें अपनी भाई की बारात में नागिन डांस करते हुए जाती हैं। वहीं राधिका सब्जी लेकर अपने घर पहुंचती है तो उसकी सास पारो कहती है,
बहू, तुझे आज सब्जी लाने में इतना वक्त कैसे लग गया? क्या कर रही थी बाहर?
माँ जी, मैं जब आ रही थी तो मुझे एक लड़की मिली, फिर मैंने उसकी मदद कर दी। उसके भाई की शादी थी तो वो मेकअप कराना चाहती थी, बस मैंने उसका मेकअप किया है।
तूने फिर से मेकअप का काम करना शुरू कर दिया क्या?
नहीं माँ जी, मैंने उस लड़की से एक रुपया भी नहीं लिया। और माँ जी, मैं ये काम कैसे शुरू कर दूंगी? ये मेरा शौक था और जो उस एक गलती की वजह से अब रह गया है, अब नहीं मैं करना चाहती।
जा, अब व्योम को चेक कर, क्या वो ठीक तो है?
जी माँ जी।
ये कहते ही वो अपने पति व्योम के पास जाती है और उसका हाथ पकड़कर रोने लगती है।
व्योम जी, ये मेरी वजह से आपको क्या हो गया? कब आप होश में आएंगे? अब आपका इंतजार और नहीं होता मुझसे। <laughs> मेरी वजह से आप कोमा में चले गए, चार महीने से आप उठे ही नहीं। <laughs>
आखिर राधिका ने ऐसी कौन सी गलती की थी जिसकी वजह से उसका पति कोमा में चला गया और क्यों उसने अपने मेकअप करने के शौक को छोड़ दिया? जानने के लिए इस दिलचस्प कहानी के अंत की ओर बढ़ते हैं। राधिका अपने पति के सिर पर हाथ रखकर बैठी थी कि उसकी सास आकर कहती है,
बेटा, अब वो तो उठने से रहा। काश हम पर इतने पैसे होते कि हम इसका अच्छे डॉक्टर से इलाज करवा पाते, पर हम दोनों ने सब डुबा दिया।
माँ जी, इसमें आपकी कोई गलती नहीं है और मैं कोशिश करूंगी कि जल्दी से मुझे कोई अच्छा डॉक्टर मिल जाए।
दो चार दिन बीत जाते हैं। दोनों गरीब सास बहू जैसे तैसे अपना घर का खर्चा चलाकर रह लिया करते थे। वहीं झाड़ू पोछा का काम करके राधिका जो पैसे लाती थी व्योम के इलाज में लगा देती थी।
एक दिन निशा राधिका को ढूंढते ढूंढते उसके घर तक पहुंच जाती है। तभी दरवाजा खोलने राधिका आती है और वो कहती है,
आप तो वही है ना जिसके मैंने मेकअप किया था? जी, दरअसल आपके मेकअप की बहुत तारीफ हुई थी, इसीलिए मैं आपके पास आ गई। मेरे पास आपके लिए कॉन्ट्रैक्ट है। मेरी कजन की शादी है जिसमें सभी लोग आपसे ही मेकअप कराना चाहते हैं। जी मुझे माफ कीजिए, मैं ये काम नहीं कर सकती। अरे प्लीज आप मना मत कीजिए, आपको इसके तीन चार लाख रुपए मिल सकते हैं। आप तो जानती हैं सुंदर दिखना लड़कियों को कितना पसंद है।
अरे क्या हुआ बहू, इतनी देर हो गई तुझे?
ये पूछते ही राधिका उसे सब कुछ बता देती है। तभी पारो कहती है,
बहू हाँ कर दे, कर ले ये कॉन्ट्रैक्ट साइन।
माँ जी आप जानती हैं ना, आपने ही तो मना किया था मुझे।
और अब मैं ही तुझे हाँ बोल रही हूँ। ये सोच कि इन पैसों से व्योम का इलाज हो सकता है।
राधिका उस कॉन्ट्रैक्ट पर साइन कर देती है। अगले दिन ही शादी में पच्चीस से ज्यादा लड़कियों को तैयार करती है। किसी के बाल रोल कर रही होती है तो किसी के वैक्स कर रही होती है। कुछ दिन बाद उसे कॉन्ट्रैक्ट के चार लाख रुपए मिलते हैं। हर तरफ राधिका के मेकअप की तारीफ होती है, जिससे वो आसपास के मोहल्ले में मशहूर हो जाती है। साथ ही उन पैसों से अपने पति का इलाज करवा दिया। डॉक्टर ने ये आश्वासन दिया है कि उसका पति ठीक हो जाएगा। तभी पारो कहती है,
राधिका बहू, दो लाख रुपए अभी भी बच गए हैं। मैं सोच रही हूँ अगर तेरे मेकअप करने से हमें लाखों रुपए का फायदा हो सकता है तो क्यों ना हम छोटा सा पार्लर खोल लें। मैं भी तेरी मदद करा दूंगी, मुझे तो आता ही है। साथ ही रोज के ज्यादा पैसे भी आया करेंगे, तुझे झाड़ू पोछा करने की जरूरत भी नहीं होगी।
सच माँ जी, क्या हम ऐसा कर सकते हैं?
हाँ बहू, सस्ते मेकअप यूज करेंगे, ज्यादा महंगे वाले नहीं।
ये कहते ही दोनों अच्छा और टिकाऊ वाटरप्रूफ मेकअप लेकर आती हैं और एक पार्लर खोल लेती हैं, जहां शुरुआत के ग्राहकों को पचास परसेंट का डिस्काउंट मिलता है। इसी बात से पहले दिन पार्लर में बहुत भीड़ रहती है। साथ ही उसके मेकअप की हर जगह तारीफ होती है। ऐसे ही एक दिन कोई जानी मानी मेकअप आर्टिस्ट उसके पार्लर में आती है और कहती है,
क्या राधिका तुम ही हो? जी मैं ही हूँ, आप कौन? मैं लैक्मे मेकअप आर्टिस्ट आंचल त्रिवेदी हूँ। ओ my God, आप इतनी बड़ी मेकअप आर्टिस्ट मेरी दुकान में कैसे? बस तुम्हारा नाम सुनते सुनते यहाँ तक आ गई। क्या तुम मेरा कोई अच्छा सा हेयर स्टाइल बना सकती हो? क्योंकि मेरा शूट है। एक्सक्यूज मी, क्या मेरी आईब्रो बन जाएंगी? जी जरूर माँ जी, आप इनकी आईब्रो बना दीजिए, तब तक मैं इनका हेयर स्टाइल बना देती हूँ।
ये कहते ही राधिका उसका हेयर स्टाइल बनाने लगती है। तभी आंचल कहती है,
तुम्हारे काम करने के तरीके से पता चलता है कि तुम कोई प्रोफेशनल मेकअप आर्टिस्ट हो, मेरी तरह ही। आपने बिल्कुल सही समझा। तो ये सब छोड़ क्यों दिया? अब तक तो तुम बहुत अच्छी जगह होती। तुम्हारी सास भी पार्लर में लगी हुई है तुम्हारे साथ। मैं आपको बताती हूँ, चार महीने पहले मेरा खुद का अच्छा सा पार्लर था। मुझे मेकअप करने का इतना शौक था कि मैं हर दिन मेकअप करती थी। मेरा मेकअप का सुरूर देखकर मेरी माँ जी को भी मेकअप करने की आदत पड़ गई।
हम दोनों मेकअप करने में इतने बेशुमार हो गए कि मैंने अपने पति के पैसे को भी महंगे मेकअप प्रोडक्ट्स पर लगा दिया। फिर एक दिन उनके बिजनेस को बहुत लॉस हुआ। उस बिजनेस को बचाने के लिए हम पर पैसे भी नहीं थे, इसीलिए मैंने अपना ब्यूटी पार्लर बेच दिया। उसके बाद तो हम गरीब से गरीब होते गए। इस बीच मेरे पति का एक्सीडेंट भी हो गया और अभी वो कोमा में है। ये लीजिए, बन गया आपका हेयर स्टाइल। अरे वाह, तुमने तो बहुत अच्छा हेयर स्टाइल बनाया है मेरा। Thank you so much. ये लो तुम्हारे पैसे। इतने सारे? देखो, तुम प्रोफेशनल मेकअप आर्टिस्ट हो और मैं तुम्हारी मेहनत का तुम्हें अदा कर रही हूँ। अब तुम्हें इस तरह दर दर भटकने की जरूरत नहीं है। तुम चाहो तो मेरे सैलून में काम कर सकती हो। वहां तुम्हें जितने अपॉइंटमेंट मिलेंगे वो सब तुम्हारे होंगे। आंचल जी, मैं आपको किस तरह से शुक्रिया अदा करूं? आपने तो मेरे मन का सारा बोझ ही खत्म कर दिया।
बेटा, तुम बहुत अच्छी हो। एक सच्चा कलाकार ही एक दूसरे अच्छे कलाकार की पहचान कर सकता है।
इस तरह राधिका आंचल के बड़े से सैलून में काम करती है, बड़े बड़े एक्टर्स को रेडी करती है। देखते ही देखते वो बहुत मशहूर हो जाती है और अपने खुद का एक बड़ा सैलून खोलती है, जिसके बाद उसका पति भी ठीक हो जाता है और दोनों sas Bahoo खुशी खुशी रहने लगती हैं।
बेशर्म बहू। साठ वर्षीय अजीत घड़ी की ओर नजरें गड़ाए हुए अपनी बेटी के घर लौटने का इंतजार कर रहा था। तभी एकाएक नशे में धुत एमी लड़खड़ाते कदमों से घर में चली आती है। एमी को नशे में धुत देख अजीत उखड़े हुए स्वर से कहता है,
अरे आज फिर इस लड़की ने इतनी बेहिसाब पी ली है कि इसे चलने का भी होशो हवास तक नहीं।
Dad, take a chill pill, Dad. Amy के बुरे शहरी शौक से परेशान अजीत की आंखों की नींद गायब हो चुकी थी। अगली सुबह, गुड मॉर्निंग डैड.
फटाफट से अपना सामान पैक कर लो, आज हम बुलंदशहर गांव जा रहे हैं,
बट why? ऐसे अचानक क्यों?
क्योंकि अगले एक सप्ताह में तुम्हारी शादी है।
Are you gone mad dad? बिना मेरी मर्जी के मेरी शादी तय करने की आपने सोची भी कैसे?
तुम्हें छूट देने का नतीजा मैं पहले ही बहुत भुगत चुका हूँ। मैं तो इस सोच से बुलंदशहर छोड़कर मुंबई आया था कि तुम यहाँ रहकर अपनी स्वर्गवासी माँ के सदमे में न डूब जाओ। शायद अब तुम्हें गांव की मिट्टी ही वो संस्कार दे सकेगी जो मैं लाख कोशिशों के बावजूद भी न दे पाया।
बाप बेटी के बीच बड़ी बहस होती है। अंत में थक हार कर एमी को अपने पिता अजीत के साथ बुलंदशहर आना पड़ता है, जहां अजीत उसकी शादी सरस्वती के बेटे अमन से कर देता है और विदाई के वक्त हाथ जोड़कर उसकी सास सरस्वती से कहता है,
समधन जी, मेरी बेटी बचपन से सयानी होने तक शहर में रही है, इसलिए इसे गांव में घुलने मिलने में समय लगेगा। इस बीच अगर इससे कोई भूल हो जाए तो बेटी समझकर भुला दीजिएगा।
अरे फिक्र मत कीजिए समधी जी, अब एमी मेरी जिम्मेदारी है। बारात बहू एमी समेत वापस लौट आती है और सरस्वती एमी की आरती कर ही रही होती है कि वो झटके से घूंघट उठाकर कहती है, अरे सासू मॉम बंद करो ये तामझाम, ससुराल में आई हूँ, सरहद की सीमा पर लड़ाई लड़ने नहीं जा रही। एमी बिना किसी रस्म को पूरा किए सोफे पर जाकर पसर जाती है। ये देखकर सरस्वती की पड़ोसन निर्जला कहती है, अरे सरस्वती, तेरी ये शहरी बहू तो बड़ी ही बेशर्म निकली, ससुराल के मान सम्मान की जरा भी परवाह नहीं इस विलायती बहुरिया को। ये सुनकर एमी का गुस्सा सातवें आसमान पर पहुंच जाता है और वो गुस्से से भौहें ऊंची करके कहती है, ए you old lady, मुझे बेशर्म कहती है? अरे बढ़ते बुढ़ापे में खुद बूढ़ी घोड़ी लाल लगाम लगाए बैठी है। अरे देख लो बहनों, सरस्वती की बहू इतनी बेशर्म के साथ मुंहफट भी निकली। अरे बहू, ये क्या बेहुदगी थी, शहर में रहने के बावजूद भी तुझे बात करने का जरा भी सलीका नहीं कि अपने से बड़ों से कैसे बात किया जाता है। सासू मॉम, मुझे अबला बहू समझने की भूल मत करना, क्योंकि मैं सचमुच में बड़ी बेशर्म बहू हूँ। ऐसा कहकर एमी सोने चली जाती है। अगली सुबह वो शॉर्ट नाइट गाउन पहनकर मुंडेर पर चढ़ जाती है। तभी गांव में रहने वाला बिगड़ैल लड़का पिंटू पांडे उसे देखकर गुनगुनाते हुए कहता है,
अरे दादा, का बला है बे, ये बुलंदशहर गांव में ऐसा आइटम बॉम्ब कहां से आ गया?
एक के बाद एक करके गांव के सभी लड़के सरस्वती के घर के आगे डेरा जमा कर खड़े हो जाते हैं। ये देख सरस्वती कहती है, आखिर ये सारे छिछोरे कर क्या रहे हैं? सरस्वती जैसे ही ऊपर देखती है तो अपनी बहू को देखकर स्तब्ध रह जाती है। गुड मॉर्निंग बुलंदशहर के बॉयज, मुझसे मिलो, मैं हूँ तुम सबकी भाभी, मगर प्यार से तुम मुझे एमी कह सकते हो। अरे मुस्टंडो, बेशर्म, यूं घूर घूर कर क्या ताक रहे हो मेरी बहू को? है, चलो भागो यहाँ से। उनके जाते ही सरस्वती अपनी बहू को नीचे बुलाती है और एमी सोफे पर पसरी कहती है, हाय गर्मी, अरे कोई एसी चलाओ री, सासू मॉम जरा एसी ऑन कर दो, बड़ी गर्मी लग रही है। तू तो ऐसे बर्ताव कर रही है जैसे कुछ नहीं हुआ। क्यों माँ जी, कुछ हुआ है? बेशर्मी की भी हद होती है। बहू, ये मत भूल के तू इस घर की इज्जत है। अरे ये तेरी सपनों की नगरी बम्बई शहर नहीं, बुलंदशहर गांव है। ऐसे आधे अधूरे कपड़े पहनकर मुंडेर पर चढ़ने की क्या जरूरत थी? सासू माँ, आप फिर शुरू हो गई। अब मैं इतनी सुंदर हूँ तो क्या करूँ? बहू, अपना ये शहरी स्वर छोड़कर जरा सा शर्म हया रख ले। तेरी इस सास और ससुराल दोनों का सम्मान तेरे हाथ में है।
सरस्वती के लाख समझाने के बावजूद भी एमी पर कोई असर नहीं होता। जहां एक ओर एमी अमन से खींची खींची रहती थी, वहीं वो अब पिंटू पांडे के प्यार में पड़ने लगी थी। वो हर एक रात चोरी छिपे उससे मिलने जाया करती।
अरे कब से राह देख रहा था तुम्हारा, कहाँ रह गई थी?
तुम्हें पता तो है पिंटू, मेरी सास बारह बजे से पहले सोती नहीं। मैं अब और ही स्वांग नहीं रच सकती हूँ। क्यों ना हम दोनों यहाँ से दूर चलें।
और तुम्हारे पति का क्या?
अरे मुझे वो उजड़ा चमन जरा भी पसंद नहीं। मैं सारी उम्र तुम्हारे साथ रहना चाहती हूँ। ये सुनकर पिंटू अपने शातिर दिमाग में सोचकर सयाने की भांति बोलता है,
ये सबसे सुनहरा मौका है अपनी बात रखने का। एमी, सिर्फ प्यार से पेट नहीं भरता, जिंदगी जीने के लिए पैसे की जरूरत पड़ती है। मैं भी सात जन्मों तक तुम्हारा साथ चाहता हूं, मगर अभी मेरे हाथ खाली हैं। बिना पैसों के हम कहाँ जाएंगे, क्या खाएंगे, कैसे रहेंगे, बताओ।
बस इतनी सी बात, थोड़ा सब्र करो, बहुत जल्दी मैं सारा बंदोबस्त कर लूंगी। एक रोज सरस्वती एमी को पिंटू का हाथ पकड़कर बाजार में घूमता देख लेती है और घर आकर सरस्वती उसे जोरदार तमाचा जड़ती है। गुस्से में आकर एमी कहती है, हे you old lady, मुझ पर हाथ उठाने की तेरी हिम्मत कैसे हुई? अरे तू सचमुच में बेशर्म है। ब्याह के पहले दिन से मैंने तुझे बहू नहीं बल्कि बेटी बनाकर रखा, इसीलिए शायद तूने ससुराल का शासन जाना ही नहीं। अरे जानती भी है पति के रहते गैर मर्द के साथ घूमने वाली औरत को क्या नाम दिया जाता है? जानती भी है जिस पिंटू पांडे के प्रेम प्रसंग में तू पड़ी है वो इस गांव का गुंडा है, वो एक बिगड़ैल बेबाक इंसान है। अभी समय है, संभल जा। उस रात उनके सोने के बाद एमी तमाम रुपया पैसा और जेवरात लेकर भाग जाती है। पिंटू देखो, मैं तुम्हारे लिए सब कुछ छोड़कर चली आई।
अरे बंद करिए बकैती और चुपचाप से सब कुछ मेरे हवाले कर दे। अरे ऐसे घूर क्या रही है? एड़े की एक्टिंग करके पेड़े खाना पिंटू की पुरानी आदत है, समझी?
पिंटू एमी के साथ छीना छानी पर उतारू हो जाता है और कहता है,
देख प्यारी, चुपचाप से ये पोटली पिंटू को दे दे, खाली पीली मुझे जोर जबरदस्ती पर मजबूर मत कर।
पिंटू जैसे ही एमी के पास आता है, ऐन मौके पर सरस्वती वहां आकर उसे धकेलते हुए कहती है, नीच बदमाश, दूर हट मेरी बहू से।
बुढ़िया, तू क्यों अपनी इस बेशरम बहू को बचाने की खातिर अपनी जान गंवाना चाह रही है?
एकाएक दोनों के बीच हाथापाई होने लगती है। इस बीच पिंटू एमी पर बंदूक तान देता है, मगर बदकिस्मती से गोली सरस्वती को लग जाती है। पिंटू वहां से भाग चलता है और एमी अपनी सास को लेकर अस्पताल आकर आंसू बहाने लगती है। सारी गलती सरासर मेरी है, आज मेरी बेवकूफी के कारण सासू माँ की सास पर बनाई।
क्या आप ही एमी हैं? आपकी सास आपको अंदर बुला रही हैं, <laughs> वो अब सुरक्षित हैं।
एमी दौड़ते भागते हुए भीतर आकर कहती है, माँ जी मुझे माफ कर दीजिए, मैं सचमुच में एक बेहुदा बहू हूँ, मैंने किसी भी रिश्ते की कदर नहीं की। बहू, सवेरे का भटका अगर सांझ को घर लौट आए तो उसको भूला नहीं कहते। तुझे तेरी गलतियों का पछतावा है, इतना ही बहुत है।
गांव लौटकर एमी सभी से अपने बुरे बर्ताव के लिए माफी मांगती है और खुद को अपनी सास के अनुसार कहे सांचे में ढाल लेती है। साथ ही खुद को अपने पति के प्रति समर्पित करती है। एमी के बड़े बदलाव से कल तक जो पूरा बुलंद शहर एमी को बेशर्म कहकर कहता था, आज वही लोग उसकी तारीफों का बखान करते नहीं थकते। एक सास की पांच विधवा बहू। मानिकपुर गांव में रहने वाली मंजुला के पांच बेटे थे। उसका पति शोभनाथ पेशे से एक कपड़ा व्यापारी था। कुछ वर्षों पहले शोभनाथ का स्वर्गवास हो गया। समय के साथ मंजुला के सभी बेटे सयाने हो गए और उन्होंने अपने पिता के सीमित कपड़ों के कारोबार को बड़े उद्योग के कारखाने में शुमार कर दिया। पूरे गांव में उन्हीं के चर्चे हुआ करते थे।
अरे मंजुला के पांचों बेटों ने मिलकर उसका तो मान ही बढ़ा दिया है। पहले तो पिता के छोटे मोटे कारोबार को इतना फैलाया और उसी कमाई से इतना चौरस घर खड़ा कर दिया।
सौ टके सच कहत गोपाल भाई, इतना अमीर रईस होवे के बजाय भी रत्ती भर का भी अहंकार नहीं मंजुला के मन में। जरूर पिछले जन्म में ये बहुत पुण्य किए होगी, तब ही जाके ये घोर कलयुग में एक पांच पांडव पुत्र का सौभाग्य प्राप्त हुआ है। ये तो रहे लोगों के विचार। आइए एक नजर मंजुला के सोचने के नजरिए पर प्रकाशित करते हैं। अरे मेरे पांचों पांडवों, जरा यहाँ तो आना।
माँ, कारखाने पर जाने के लिए देरी हो रही है, सांझ को बात हो सकती है?
अरे कामकाज के प्रति इतना भी क्या मशरूफ हो गए हो तुम लोग, जो पल भर के लिए अपनी माँ के पास नहीं बैठ सकते।
राजेश भैया, आप माँ की बात सुन लो, हम चारों भाई कारखाने जा रहे हैं।
अरे ठहरो, मुझे तुम पांचों से बातचीत करनी है। ये तस्वीरें देखो, मैंने इन लड़कियों को तुम पांचों भाइयों के लिए पसंद किया है। सभी खानदानी और रईस घराने की हैं। ऐसा सुनकर पांचों भाई एक दूसरे का मुंह ताकने लगते हैं और प्रीतम कहता है,
माँ, ऊपर वाले की दया से आपके पांचों बेटे अपने पैरों पर खड़े हैं। शुरुआत से हम पांचों भाई की सोच रही है कि हम किसी गरीब की बेटी का हाथ थामे। <laughs> प्रीतम सही कह रहा है।
अरे बोरा गए हो तुम पांचों। अगर मैं किसी गरीब की बेटियों को ब्याह कर लाऊंगी तो लोग सैकड़ों बातें बनाएंगे। गरीब अमीर का कोई मेल नहीं।
माँ, आपको जमाने की पड़ी है। जरा सोचिए, किसी गरीब की बेटियों का हाथ थामने से एक पिता को साहूकार का कर्जदार नहीं होना पड़ेगा।
अपने पांचों बेटों की बातें सुनकर मंजुला भावुक हो जाती है और कहती है, अरे ठीक है, अब बस भी करो। जब देखो पांचों मिलकर पांडवों की तरह पाठ पढ़ाते हो। गरीब की बेटियों का ही बसेरा बनेगा यहाँ। खुश। मंजुला अपने बेटों के ब्याह के लिए रिश्ते तलाशने लगती है। उसकी ये तलाश रामपुर गांव में रहने वाले गरीब भीमा की पांच बेटियों अनु, जूही, भार्गवी, संजना और मालविका पर खत्म होती है। बड़े ही धूमधाम से मंजुला अपने पांचों बेटों का ब्याह रचाकर पांच बहुएं घर लाती है। मेरी पांचों बहू इस अक्षत कलश को अपना दाहिना पांव लगाकर गृह प्रवेश करो। थोड़ी देर में रस्में शुरू होती हैं, जहां झुमरी कहती है, अरे मंजुला, हम सबन तो सोच रहे कि तुम जो इतना अमीर हो तो जरूर कोनो बड़े की बेटी के बहू बनाओगी, मगर तुम्हारी पांचों बहू है तो बड़ी गरीब हैं। लगता है बेचारियों का बाप बड़ा गरीब था, तभी तो कुछ भी दान दहेज न दे सका।
झुमरी की बातें पांचों बहुओं को झकझोर कर रख देती हैं, मगर सब कुछ इतने पर भी खत्म नहीं होता। झुमरी के जाते ही मंजुला अपनी बहुओं की गरीबी का बुरा बखान करते हुए कहती है, जाने कैसा भिखारी बाप है इनका। अरे पाव भर मिठाई भी संग नहीं भेज सका। कल सवेरे तक ये झुमरी झूम झूम कर पूरे गांव भर में ढिंढोरा पीट देगी कि मेरी बहू गरीब घर से है। मंजुला की बातें सुनकर उसके बेटे कहते हैं,
माँ, अभी हम पांचों की पत्नी को आए पल भर भी नहीं हुआ और आप इन बेचारियों को इतना कुछ कह रही हैं।
मंजुला की कड़वी बोली उसकी बहुओं के दिलों को अंदर तक भेद रही होती हैं। देखते देखते दिन सप्ताह और सप्ताह महीने भर में बीत जाते हैं। एक सांझ झुमरी मंजुला के पास आती है। अरे मंजुला, गजब हुई गवा। अरे ऐसा भी क्या हो गया है जो तेरी सांसें ऊपर नीचे हो रही हैं? अरे तुम्हारे बेटों के कपड़े कारखाने में गंभीर आग लग गई है, तुम्हारे पांचवें बेटे कर्मचारी समेत ढेर हो गए। ये सुनकर मंजुला कारखाने की ओर दौड़ती है, जहां सब कुछ धू धू करके जल रहा होता है। अपने बेटे के जले हुए शव देखकर मंजुला स्तब्ध रह जाती है। बेटों की मौत उसको गहरे सोग में डाल देती है। कुछ दिन बाद हम पांचों के पति की मौत का सासू माँ को गहरा सदमा लगा है। उन्हें सदमे से उभरने के लिए हमको कुछ करना होगा। सासू माँ की खातिर वो कपड़ों का कारखाना महज एक कारोबार नहीं, बल्कि माँ जी के खातिर सब कुछ था। सदमे में जाने के चलते सासू माँ शायद पुरानी स्मृतियों में जा चुकी हैं। सासू माँ को शायद इसका भी आभास नहीं कि उनकी पांचों बहुएं विधवा हो चुकी हैं। चाहे कुछ भी हो जाए, अब हम पांच बहुएं साथ मिलकर सासू माँ को इस सदमे के समंदर से बाहर निकाल कर ही रहेंगे। इसके खातिर हम उस कारखाने को पुनः खड़ा करेंगे। मंजुला को सोप से बाहर लाने के लिए उसकी पांचों विधवा बहुएं हिम्मत और मेहनत के पति बांध कर नए सिरे से शुरुआत करती हैं। हमारे पति जितना भी पैसा छोड़कर गए थे वो तो कारखाने की बिगड़ी दशा सुधारने में लग गए। अब आगे क्या होगा? उसका भी बंदोबस्त हो जाएगा। मगर कैसे? अरे माँ जी ने हम पांचों बहुओं को मुंह दिखाई में सोने के पुश्तैनी जेवर दिए थे। सासू माँ ने वो पुश्तैनी जेवर हमें संभालने को दिए थे। अनु, हम पांचों विधवा हो चुकी हैं, पहले ही अपने पतियों को खो चुकी हैं। अगर सासू माँ को सदमे से बाहर लाना है तो इस कारखाने की काया पलट करनी ही होगी, जो बिना पैसे के संभव नहीं। पांचों घर आकर अपने गहनों को निकालती हैं और जूही कहती है, अगर जेवर से पूर्ति ना हो तो ये मंगलसूत्र भी मोल में दे देना। इनका अब हम विधवाओं के जीवन में क्या काम। अगले सवेरे पांचों बहुएं अपनी सास को व्हील चेयर पर कारखाने लेकर आती हैं और पांचों मिलकर पर्दा हटाकर अपनी सास को पकड़ के कारखाने का उद्घाटन करवाती हैं। देखिए सासू माँ, हमने उस कारखाने को फिर से खड़ा कर दिया जो खाक में मिल गया था। माँ जी, आपको इस सदमे से हकीकत का सामना करना ही होगा। आखिर अब कब तक आप चुप रहेंगी? एकाएक व्हील चेयर पर बैठी मंजुला अपनी पांचों विधवा बहुओं को सफेद साड़ी में लिपटा देखकर अपनी पलकें झपकाती है।
तुमने देखा, सासू माँ ने अपनी पलकें झपकाई, शायद माँ जी हमें सुन पा रही हैं। मंजुला का हाथ पांव हिलने लगता है और उसकी आंखों से आंसू बहने लगते हैं, जिसके बाद उसकी बहुएं उसे घर ले आती हैं और उसकी खूब सेवा सहाय करती हैं। एक सप्ताह बाद एकाएक मंजुला अपनी कुर्सी पर खड़ी हो जाती है। ये देखकर मंजुला की पांचों बहुओं की खुशी का ठिकाना नहीं रहता। अरे देखो बहनों, सासू माँ अपने पैरों पर खड़ी हैं। ईश्वर तेरा लाख लाख शुक्र है जो सासू माँ सदमे से बाहर आ गई। मैं तुम पांचों के प्यार के लायक नहीं। मैंने तुम पांचों पर कितनी ज्यादतियां की हैं, तुम्हें नीचा दिखाया मगर तुमने उफ तक नहीं किया। एक बेवा का जीवन कितना बुरा होता है, इस दौर से मैं सालों पहले गुजर चुकी हूँ। अगर तुम पांचों चाहती तो मेरे बेटे के जाने के बाद चली जाती, मगर तुम पांचों ने विधवा होने के बाद भी मेरे लिए इस दहलीज को पार नहीं किया और मुझे सदमे के समंदर से निकाल लाई। एकाएक पूरा गांव मंजुला को बात करते हुए सुनता है और झुमरी कहती है, अरे मंजुला, सारी गलती सरासर हमारी है। अगर हम वो रोज फूट ना डालती तो तुम अपनी पोतहू को प्यार से रखती। वो कहता है ना, सच्चे हीरे की परख जौहरी को होती है और हम तो झुमरी हैं। झुमरी की बात पर पूरा गांव हंस पड़ता है और मंजुला अपनी पांचों विधवा बहुओं को गले से लगाकर कहती है, मेरी प्यारी बहू, आज से ये मंजुला सास बनकर नहीं, माँ बनकर अपने बेटों से बढ़कर प्यार रखेगी। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि अक्सर सुख में सभी साथी बनते हैं, मगर जो इंसान आपके दुख दर्द में साझेदारी दिखाए वो खास होता है। मंजुला की पांचों बहुएं पति को खोने के बावजूद भी अंत तक सास के संग बनी रहीं, जो रिश्तों के प्रति उनकी बड़ी प्रीति को दर्शाता है।